राजकुमार राओ आपस आचुके सिनमा गरों में अपनी मुवी श्रीकान बोला के साथ और गंसेन गुलाब में exceptional performance देने के बाद कोई गुंजाईशी नहीं रह जाती कि उनकी तरफ से कोई खराब performance आए ये मुवी बिना कोई sympathy grab के हुए आपको अच्छा कासा emotional experience दे देती है ये मुवी देखने के बाद आप जब ठेटर से निकलोगे ये मुवी आपकी दिमाग में रह जाएगी और ऐसा नहीं कि ये मुवी में कुछ fault नहीं है, fault है लेकिन उसके बारे में हम बाद में बात करते हैं पहले बात कर लेते हैं मुवी की story के ओपर बीना कोई spoiler दिये हुए इसमें हम एक लड़के की कहानी दिखाए जाती है जो देख नहीं सकता और जिन्दगी उसका हर एक कदम पे इंतियान लेने के लिए तयार बैटी है अब अपनी ये जिन्दगी कैसे जीता है और कैसे ups and downs से वो लड़ता है वो अपने हालात को अपनी ताकत बना लेता है अब ये लड़का आगे दुनिया में कैसे अपना नाम बनाता है उसके लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ीगी अपने नजदी की सिनमा गरों में और ये मूवी की सबसे बड़ी मेन हालाइट पॉइंट है राजकुमार रो लिटरली इस बंदे को कोई भी केरेक्टर आप दे दो ये अच्छी तरीके से उसको निभाएगा कि ऐसा लगीगा कि इससे अच्छा कोई ये केरेक्टर को निभाई नहीं सकता था और जबकि ये मूवी बायूपिक है आप किसी बंदे को अडैप कर रहे है अपने मूवी की स्क्रिप्ट में और बायूपिक वाला जॉनरा हमेशा से ही रिसकी जॉनरा रहा है और फिर भी राजकुमारों एकदम फ्लुएंटली ये सब चीज को हैंडल करते हैं भले ये बंदे को किता भी लोग ट्रोल कर लेए ये बंदा अपने एक्टिंग के दम पे सब को जवाब देना जानता है ये मुवी की second most highlight point है कि ये मुवी अपने character के तुरू कोई भी sympathy gain करने के लिए try नहीं करती है क्योंकि ये मुवी में एक dialogue आपने सुनो होगा हमारे चक्कर में ना पढ़ना आप हम आपको बेच के खा जाएंगे ये मुवी वैसी ही आपने आपको present करती है ये मुवी आपको सिखाएगी कि motivation होना चाहिए तो life में कैसा होना चाहिए और कैसा नहीं होना चाहिए और एहंकार से भी बचके रहना चाहिए आपको ये movie आप miss out करी नहीं सकते है अभी आपने miss out किया और बाद में आपने OTT पर देखके इसके बारे में बात की तो आपसे बड़ा मुझरिम इस दुनिया में कोई भी नहीं है और ये movie को सकते सक audience की जरुरत है और आपके attention की जरुरत है तो चलिए बात करते हैं थोड़ी downside इस movie क ये movie बायोपी के श्रीकान भोला कि जिनकी live में बहुती सारे incident हुए जिसको जानना आपके लिए सक से सक जरुरी है लेकिन ये movie वो सब incident को बहुती तेजी तरीके से दिखाती है मतलब आप एक scene में हो और तुरंती आपको दूसरे scene में fake दिया जाता है और ऐसा नहीं कि ये point सबसे बड़ा downside है क्योंकि ये movie दो गंटे या धाई गंटे की उपर की movie है और एक person की कहानी दो धाई गंटे में cover कर पाना next to impossible है और ये movie के जो song से होते अच्छे नहीं है और अच्छी तरीके से vibe भी ने देते है movie में और एक song है जो remake है लेकिन वो सुनने में अच्छा लग करनी है ये movie के downside जो है वो आप ignore भी कर सकते हो as a reviewer मुझे हर चीज़ पर ध्यान देना पड़ता है कि movie कहां कमजोर पड़ी है कहां strong पड़ी है लेकिन as a audience ये आपको अच्छा खासा entertain करने वाली है और आप family के साथ बिना संकोच के ये movie देखिएगा आपको full entertainment मिलने वाला है ये movie का जो 2 गंटा रहेगा आपको पता भी नहीं चलेगा कि कहां चलेगा अगर आपने ये movie देख लिया है तो comment करके मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये movie कैसी लगी अगर आपको इस review से ज़रा भी help मिली इस channel को subscribe करेगा वीडियो को like करेगा शेर करेगा तो मिलते है अगले review और recommendation में